बॉलीवुड अभिनेता शाहरुक खान आज क्रूज ड्रग्स केस में मुंबई की ओथर जेल में बंद अपने बेटे आर्यन खान से मिलने पहुँचे शाहरुक सुबह करीब 9 बज कर 15 मिनट पर ओथर जेल पहुँचे और विजिटर लाइन से होते हुए अंदर गए ये पहली बार है जब शाहरुक जेल में बंद आर्यन खान से मिलने पहुँचे थे इस से पहले वह आर्यन खान से वीडियो कॉल के जरीय बातचीट करते रहे हैं जिस वक्त शाहरुक खान आथरोड जेल पहुँचे वहां मीडिया का हुझून था शाहरुक खान से मीडिया ने कई सवाल भी किये लेकिन वह बिना कुछ कहे अपने सुरक्षा घेरे के साथ सीधा अंदर चले गए बताया जा रहा है कि शाहरुक ने आर्यन खान से करीब 15 मिनिट मुलाकात की कल महानगर स्थितेक विशेश अदालत ने आर्यन और दो अन्यकों बुधवार दो पहर जमानत देने से इंकार कर दिया था विशेश न्यायाधी श्वीवी पार्टिल ने आर्यन और उनके दो मित्रों अर्बाज मचिंट और फैशन मॉडल मुनमुन धमेचा की जमानत याचिकाओं को खारिज कर दिया जमानत खारिज होने के बाद उनके वकीलों ने तुरंद बॉम्बे हाई कोर्ट में अपील दायर कर निचली अदालत के आदेश को चुनौती दे दी थी आर्यन की इस याचिका पर सुनवाई हो सकती है आर्यन के वकीलों की तरफ से आज न्याय मुर्ती, NW सामरे की एकलपीट के समक्ष, अपील को पेश किये जाने की संभावना है आर्यन खान सहित सभी आरोपियों को एक दूसरे से अलग कर अलग-अलग बैरक में रखा गया है